हेलो बच्चों नमस्कार स्वागत आपका हमारे चैनल दा एडुमेट पर बच्चों आज इस वीडियो में हम करेंगे क्लास थर्ड की इंग्लिश की बुक से लेसन नमबर फाइफ ट्रैफिक रूल्स ट्रैफिक रूल्स याने यतयात के नियम तो आएए इसका pre-reading section देखें, pre-reading section में आप देख सकते हैं हमारे पास दो question दिये गए है, first is what do you do before crossing a road? रोड क्रोज करने से पहले आप क्या करते हैं? तो बच्चों रोड क्रोज करने से पहले We must follow the traffic signs. रोड क्रोज करने से पहले हमें red light का ध्यान लगना पड़ता है पहले राइट फिर लेफ्ट और फिर से राइट की तरफ देखना चाहिए अगर कोई वाहन नहीं आ रहा है तो ही हमें रोड क्रोस करना चाहिए नेक्स्ट इस टिक तपिक्चर विच शोज दा राइट वे टू क्रोस रोड तो बच्चो इन दोनों पिक्चर में जो सही वे है रोड क्रोस करने का उस पर आपको टिक करना है फर्स्ट में आप देख सकते हैं एक गाड़ी आ रही है और साथ ही साथ वो लड़की रोड क्रोस कर रही है वहीं दूसरी पिक्चर में आप देखेंगे रेड लाइट हो रखी है गाड़ी रुख गई है और जेब्रा क्रोसिंग के थूँ वो लड़की रोड क्रोस कर रही है तो इसमें सही पिक्चर कौन सी है which shows the right way to cross a road and it is picture second दूसरी पिक्चर सही है तो second picture पर हम टिक करेंगे आईए आगे चलें now next is reading section reading section में हमारे पास यहां traffic rules से related एक poem दी गई है सभी बच्चे इस poem को ध्यान से सुने और वीडियो देखने के बाद सभी इसे अपनी notebook में भी लिखें so let's recite the poem traffic rules when you go out into the street in your vehicle or on your feet look out for each traffic sign to keep you safe, secure and fine to cross the road when you go walking use the black and white zebra crossing if a signal changes to the color red stop at once, don't go ahead get ready to start when it turns yellow green it means now you can go obey the rules without much fuss and reach home safe you are very precious आई एक बर फिर सही से रीड करें traffic rules when you go out into the street in your vehicle or on your feet look out for each traffic sign to keep you safe, secure and fine to cross the road when you go walking use the black and white zebra crossing if a signal changes to the color red stop at once, don't go ahead get ready to start when it turns yellow green it means now you can go obey the rules without much fuss and reach home safe, you are very precious तो बच्चो ये थी पोयम traffic rules आईए अब जानते हैं इस पोयम में क्या कहा गया है बच्चो ये है पोयम है traffic rules से related याने यातायात के नियमों से संबंदित ये है यातायात के नियमों के बारे में हैं और इसमें कहा गया है कि सड़क पर चलते समय चाहे हम पैदल हो या वाहन में हो हमें यातायात के संकेतों की और पूरा ध्यान देना चाहिए ये है संकेत हमें सुरक्षा परदान करते हैं सड़क को पैदल पार करते समय हमें जैबरा क्रोसिंग का प्रियोग करना चाहिए यह काली तथा सवेद पट्टियों से बना होता है यदि लाल बत्ती हो जाए तो हमें तुरंत रुक जाना चाहिए पीली बत्ती होने पर हमें चलने के लिए तयार होना चाहिए और हरी बत्ती होती है तो हमें चलना चाहिए हरी बत्ती हमें चलने का संकेत देती ह सच तो यह है कि जीवन बहुत ही कीमती है यदि हमें सुरक्षित घर पहुंचना है तो हमें यातयात के नियमों का पालन अवश्य करना चाहिए तो बच्चो आशा करता हूं इस पोयम से आपने बहुत कुछ सीखा होगा आपने सीखा कि हमें यातयात के नियमों का पालन करना चाहिए अगर हमें safe and secure रहना है बच्चो यातयात के नियमों से related आप हमारी वीडियो देख सकते हैं इस वीडियो के description में link दिया गया है वहाँ जाकर उस वीडियो को देखें तो बच्चो आशा करता हूँ आपको या पोयम अच्छी लगी होगी आप सभी इसे अपनी notebook में लिखें और इसे learn करें तो बच्चो आज के लिए बस इतना ही अगली वीडियो में हम इसकी exercise करेंगे इस वीडियो को like तदा share करें और हमारे channel को subscribe करें Thank you